Corona संक्रमण की दूसरी लहर के चलते पूरे राज्य में लॉकडाउन किया गया है और इस लॉकडाउन का सभी कड़ाई से पालन करें, इसके मद्देनजर यह रूट मार्च गुरुवार को मोमिनपुरा परिसर में निकाला गया था।
यही कारण रहा कि मोमिनपुरा जैसे क्षेत्र में ईद के दिनों में भी प्रशासन को कार्रवाई करनी पड़ी। अब ईद का त्योहार तो संपन्न हो गया, लेकिन इस परिसर में विशेष रूप से दुकानदारों ने एक तरह से असहयोग का बीड़ा उठा रखा है। लॉकडाउन की पाबंदियों के बावजूद कई दुकानदारों ने दुकानें खोलकर रखी। इसकी भनक लगते ही गुरुवार की शाम गांधीबाग जोन के सहायक आयुक्त अशोक पाटिल के नेतृत्व में टीम ने यहां दस्तक दी, जिसके बाद पूरे परिसर में हंगामा मच गया। इसी बीच दस्ते ने कुल चार रेस्टोरेंट को सील करने की कार्रवाई भी की। गुरुवार को मनपा ने पुलिस के साथ न केवल मोमिनपुरा के मुख्य मार्गों पर कार्रवाई की, बल्कि गलियों में भी कुछ दुकानें खुली होने की सूचना मिलने पर वहां भी चक्कर लगाए। अचानक ही गलियों में पुलिस को घुसते देख लोगों ने दुकानें पूरी तरह बंद कर दी। बताया जाता है कि मोमिनपुरा की तंग गलियों में अमूमन दुकानों को खुला रखा जा रहा है। लगातार पुलिस और मनपा की कार्रवाई के बावजूद दुकानदारों पर असर दिखाई नहीं दे रहा है। हालांकि इसके पूर्व भी कुछ दुकानों को सील करने की कार्रवाई की गई थी, किंतु बाद में जुर्माना लेकर उन्हें खोल दिया गया। जानकारों के अनुसार लॉकडाउन को लेकर जारी की गई शर्तों में यदि लगातार दुकानदारों की ओर से नियमों का उल्लंघन किया जा रहा हो तो उसे लॉकडाउन पूरी तरह खत्म होने तक सील रखने का भी प्रावधान किया गया है। इसे लेकर दुकानदारों में खौफ नहीं होने से ही बार-बार इस तरह की घटनाएं हो रही है।
पूरा परिसर में तहसील पुलिस और महानगर पालिका के संयुक्त कार्रवाई की गई है। हमारे साथ डीसीपी लोहित मतानी जी है, उनसे जानते हैं ये कार्रवाई जो आज की गई है, ऐसी कार्रवाई इससे पहले भी हुई है, इससे किस तरह का असर दिखाई दे रहा है?
देखिए, ये कार्रवाई जो ज़्यादा भीड़ वाले इलाके हैं वहाँ पर की जाती है, जहाँ पर लोग कोविड के रूल्स फॉलो नहीं करते, सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो नहीं करते, उस प्रकार से कार्रवाई की जा रही है। मेन इसका मकसद यही है कि लॉकडाउन अच्छे से इम्प्लीमेंट होए और जो कोरोना के केसेज हैं nagpur शहर में वो कम हो सके, इसलिए ये कार्रवाई की जा रही है।
आज ये कार्रवाई की गई है और भी आने वाले दिनों में ऐसी कार्रवाई होती रहेगी?
ये कार्रवाई रेगुलर पहले भी चलती है और आगे चलती जाएगी, जब तक कि ये लॉकडाउन हटता नहीं है तब तक इस तरह कार्रवाई चलती रहेगी।
किस तरह की कार्रवाई होने के बाद जैसे कार्रवाई होती है, कुछ दुकान खुले दिखते हैं या लोग बिना वजह सड़कों पे घूमते दिखते हैं, तो किस तरह की कार्रवाई इन लोगों पे की जा रही है?
जो दुकानें बिना वजह खुली होती हैं उनको सील करने की कार्रवाई की जाती है। जो लोग रोड पे दिखते हैं उन पर सोशल डिस्टेंसिंग की कार्रवाई की जाती है उन पर, और विदाउट मास्क की कार्रवाई की जाती है।
तो जिस तरह हमने लोहित मतानी जी डीसीपी थे, उनसे जाना कि किस तरह कार्रवाई जो है यहाँ पे की जा रही है। लॉकडाउन जो है, लॉकडाउन के नियमों का उल्लंघन किया जा रहा है, वहाँ पर ये कार्रवाई की जाएगी, ऐसा भी उन्होंने बताया। कैमरा पर्सन माइकल रामपुरे के साथ मैं क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.